आज चलिए आज हमारा फुर्स्ट आपकी स्टार्ट करते हैं हम जिसका नाम है कॉस्ट आफ कैपितल आपकी दोस्तों हम फाइन्शल मेनज्मेंट का फॉर्स टापके श्टार्ट करने जा जिसका नाम है cost of capital cost of capital start करने से पहले इसके कुछ basic बातें करने कि यह क्या चीज देखिए अगर मैं बात करूं capital की तो capital को अगर मैं बहुत ही easy words में समझाऊं तो capital का मतलब होता है long term funds तो अगर मैं इस नाम को elaborate करूं तो यानि क्या हो गया cost of long term funds यानि company के अंदर जितने भी long term funds invest होते हैं उन सब की cost cost of capital कहलाती है ठीक है तो chapter start करने से पहले हम कुछ basic सी रूप रेखा यानि कि थोड़ी सी बेस तयार करने अपना दोस्तों एक कंपनी के अंदर कि कंपनी के अंदर बहुत सारे पैसे invest होते हैं जो की equity के रूप में आते हैं डेट के रूप में आते हैं और या फिर company की ही अपनी को savings जिसको retained earning बोलते हैं उसके रूप में होते हैं अब यह सारे पैसे company के अंदर invest होते हैं और company फिर इनको further अपने business में यूज करती है business में यूज करके अपना profit revenue generate करती है जो company के पास आते हैं तो यहां तक तो बात समझवाई लेकिन फ्रेंड्स यह जो यहां से जिन से उन्हें पैसा लिया है इनको भी return चाहिए होती है यानि यह जो long term funds company ने यूज कर रही है जिन जिन लोगों का पैसा यूज कर रही है उनको return चाहिए होती है तो company जब यह अपना profit यानि revenue generate कर लेती है तो अपने उस profit में से revenue में से इनको इनका return वापस करती है यानि indirectly way में यह जो profit में से यह अपना जो पैसा इन लोगों को share कर रहे हैं यह company के लिए cost बन जाता है तो यानि cost of capital का मतलब क्या हो गया cost of capital का मतलब that कि company जब बाहर वालों का पैसा यूज करती है और उस पैसों का यूज अपने business के अंदर गरती है और फिर उस पैसे के यूज करने की कुछ कीमत यानि interest रुकानी पड़ती है company को तब उसको हम cost of capital केते हैं तो दोस्तों इस चैप्टर के अंदर यह जितने भी long term funds यानि equity हो गया डेट हो गया प्रफ्रेफरेंश सेयर हो गया रिटेन अर्नी इन सबकी cost company को क्या पड़ती है यह निकालना हम सीखेंगे तो cost of capital का अगर मैं बात करूं यह होता क्या है तो इसके अगर मैं छोटी सी definition के बारे हम बात कुरूं तो इसकी definition होती है cost of capital का मीन्स मेनिंग of cost of capital for financing its operation a firm can raise long term funds through a combination that reference share capital and equity means जब दी एक firm को अग के या यही company को पैसोद्टी पड़ती है तो वह इक वीटी से पैसा ले सकती है और प्रेफेरिन्स से पैसा ले सकती है या फिर कि सेविंख का जैने जिस्सेsां निकाने बोलते हैं महाँ से पैसा यूज complenet कर सकती है तो जब इन से पैसा उठाथी है कंपनी तो बदले में इनको कुछ ना कुछ देना वोता है एक्वटी शेयर होल्डर को क्या देते है ने इससे नियाफ टूरेटश देना पड़ता है प्रिफेंज शेर वालों को प्रिफेंज डिविडेंट देना पड़ता है और रिटेन अर्णिंग यह खुद की सेविंस होती है तो इस पर भी हमारा इंट्रस्ट का लॉस होता है तो हर किसी को कुछ न कुछ बदले में return देना होता है तो ये जो return company को ये जो सारी return company को देनी पड़ती है बाहर वालों को इसे ही company की cost कहा जाता है और इसे ही cost of capital कहते हैं यानि जब company अपने operation यानि अपने business के लिए बाहर से पैसा fund raise करती है है fund raise करती है तो उसके बदले में जहां जहां से पैसा raise किया होता है उनको उनका return as a dividend interest preference dividend interest के रूप में दिया जाता है तो उसको company की cost consider किया आता है और इसको ही cost of capital बोलते हैं चलिए इस chapter को start करते हैं और बात करते हैं इसके इंदर क्या-क्या हम पढ़ने वाले हैं तो अभी अभी हमने देखा कि capital के अंदर क्या-क्या चीज़ include होती है capital के अंदर सर मुख्य रूप से चार चीज़े include होती है सबसे पहला आगया debt यानि जो company नहीं कि बाहर से पैसा उठाती है इसके अंदर डेबेंचर सामिल होते हैं कि लोन सामिल होते हैं लॉंग टर्म और भी अधर टाइप्स के लोन हो गएं सिक्योर्टी जा गई इनको debts बोलते हैं सेकेंड आगया आपका preference share प्रेफरेंच शेयर को आप जानते होंगे preference share एक एक्विटी से अधर एक एक एक्स्टा और शेयर्स होते हैं जो इनको मालिकाना हग तो नहीं होता लेकिन यह as equivalent मालिक के बराबर ही हो जाते हैं company के अंदर लेकिन बस केवल एक्विटी शेयर होल्डर को वोटिंग का राइट होता है जनरल मीटिंग में इनको वोटिंग का राइट नहीं होता तो debt, preference share, capital का parts होते हैं और साथी साथ equity और retain earning यह सारे के सारे capital का part होते हैं तो इन चारों की ही cost निकालना हम इस chapter के अंदर सीखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं एक एक करके सबकी cost निकालना और बाद में हम discuss करेंगे अपने questions को तो सबसे पहले मैं बात करता हूं cost of debt की तो देखिए cost of debt पहले तो मैं यह बता दू cost of debt को यहां पर एफम के अंदर cost को के से डिनोट किया जाता है यानि अब इसका short form हो जाएगा cost of debt यानि cost of debenture या debt बोल सकते हैं हम इसको d4 हो गया debt और k4 हो गया cost यहां पर cost को ऐसे लिखा जाता है ठीक है तो इसलिए k4 हो गया cost क्योंकि इसलिए आज से हम जब भी कॉस्ट के डीर पढ़ेंगे तो इसको cost of debt बोला जाएगा या cost of capital बोल डिवेंचर बोला जाएगा कि अगे तो चलिए अब देखते हैं cost of debt या डिवेंचर कैसे निकलता है तो देखिए आपको पता ही होगा जो डिवेंचर होते हैं आपके वह दो तरह से होते हैं एक तो होता है कि रिडी मेंबल कि और एक होता है इन रिडी मेंबल यानि ये कुछ समय बाद रिडीम हो जाएंगे और ये कुछ समय बाद रिडीम नहीं होंगे for example किसी person ने एने एक डिवेंचर खरीदा वो भी 10 साल के लिए खरीदा है तो अगर 10 साल के बाद इसको इसके पैसे यानिकि प्रिंसिपल अमाउंट भी रिटन हो जाएगा और जो इस पर इंट्रेस्ट होता है वो तो हर साली से मिलता ही होगा तो यह होता लेकिन जो एक बार बस के वला पैसा इंवेस्ट कर दीजिए और अपने पैसे को भूल भूल जाए और जिंदिगी भर आप केवल और केवल उसका इंट्रेस्ट खाते रही है तो चलिए बात करते हैं दोनों केसिस में कैसे कॉस्ट डिसाइड होगी या कॉस्ट ऑफ डिवेंचर कैसे निकलेगा देखें डिवे डिवेंचर होल्डर को क्या पे कि जाता है इंट्रेस्ट यानि जो यह इंट्रेस्ट डिवेंचर होल्डर को पे होता है वह कंपनी के लिए कॉस्ट बन जाती है तो जाहिर सी बात है अगर मैं बात करूं कोई डिवेंचर अगर 10% का डिवेंचर है जैसे आपने देखा होग 10% debenture के उपर pay किया जाता है जो कि company के लिए cost बन जाती है लेकिन आपको एक छोटी सी बात और बता दी जाएं कि जब भी ये debenture 10% का pay होता है इसके उपर company को tax में benefit मिलता है इस वज़े से ये 10% का खर्चा 10% feel नहीं होता मतलब मैं आपको यहां पर बताता हूँ देखिए एक छोटा सा में comparison करके बताता हूँ दो companies के बीच में A limited और B limited तो देखते रहेगा आराम से आपको सब कुछ दिये दिये समझ में आने लगेगा दो company है दोनों ने 10-10 लाक रुपए लगा कर अपना business start किया लेकिन सर इसके अंदर सारा का सारा पैसा A limited का यानि एक ही person का था लेकिन इसके अंदर जो पैसे आए वह दो जगे से लाए गए चार लाक खुद का लगाया गया और छे लाक लाया गया डेट से यानि लोन से और लोन का जो इंटरेस्ट रेट था वो था 10 परसें यहां तक बात समझ में आ गई अब बात आती है कि इन्होंने सेल कितनी गरी यानि profit कितना कमाया माल लीजिए इन्होंने दो लाक रुपे कमाये और इन्होंने भी इस पे दो लाक रुपे कमाये तो मैं बात करता हूं EBIT यानि earning before interest and tax यानि वो पैसा जिसके उपर अभी ना interest गया है और ना ही टैक्स गया है बाकी सारे खर्चे आपके fix खर्चे वेरियेवल खर्चे सारे के सारे माइनस होने के बाद यह profit आया है जिसको earning before interest and tax बोलते हैं तो यह जो टर्म है यह आगे यूज होती रही बार बार तो इसको ध्यान में रखिएगा earning before interest and tax यह दो दो लाक रुपे दोनोंने कमा लिया अब इसमें से लैस होगा आपका interest कि बाहर वालों का जेतना interest देना होगा वह less होगा देखिए यहां पर इस case में सारा का सारा पैसा इनका खुद का था तो इसलिए इनको interest नहीं देना तो इनका interest बन किया जीरो लेकिन दो लाक वाले case में इन बी लिम्टर के तो इसलिए अब जो इनका profit आएगा यानि interest earning before tax यहां पर इंटरस्ट पे हो गया इसलिए आपके वल टैक्स रहे गया इसलिए यहां पर अर्णिंग बिफोर टैक्स आ गया यह दो लाख का दो लाख आ जाएगा यहां पर एक लाख चाली सजा आ जाएगा अब इसमें से टैक्स माइनस करेंगे माली जीए टैक्स रेट है एड़े थर्टी परसेंट इसका थर्टी परसेंट अब सेक्स्टी थाउजन हो गया इसका सिक्स्टी थर्टी परसेंट अब बात करेंगे अर्णिंग आफ्टर टैक्स यानि वह पैसा जिस पर टैक्स पे हो चुका है तो देखें यह आ गया एक लाख चाली सजार यह आगया नाइंटी एट ढॉज़न खक्यां अब देखी यह जो पैसा आया है अब यह शेर होल्डर का पैसा यानि शेर होल्डर का या मौलिक का पैसा अब दोनों में देखिए अगर आप देखेंगे तो आपको पैसा लगेगा कि इन्हों ने ज्यादा कमा लिया और इन्हों ने कम कमा लिया और जाहिड सी वाते एक लाग 40,000 जादा होता है ठांवे जार से लेकिन सोचने वाली बात यह है कि अगर मैं इसका अर्णिंग पर शेयर निकालू यानि एक शेयर के उपर कितना पैसा कमाया गया वह देखा जाए तो देखिए कि एक लाग चाली साथ इन्होंने कमाए और पूरे के पूरे कि दस लाख पे इन्होंने दस लाख रुपया केवल एकवर्टी कर था तो इसलिए इन्होंने जीरो पॉइंट वन फो रुपीज कमाया ठीक है इसका देखा जाए अठानबे हजार रुपय कमाए इन्होंने और वह भी कितने पे केवल और केवल 4 लाख पे क्योंकि इन्होंने 6 लाख रुपीज बाहर के लिए थे तो एकविटी का पैसा केवल 4 लाख का बच कि पीन जिरो यहां गहें कि अच्छार दुनी आर्ट चार दुनी आर्ट बचा कितना एक चार तक सोला बचा कितना तिरिवेल कुल्मी केरिवेल इंगे अले इंगे अले इंगे अले नमांगला अले नमांगला कि अच्छा चार चुक सोला बचे दो पॉइंट लगाया चाहबंचे बीस कि अच्छा होना बचे दो पॉइंट लगाया बीस आपन से बीस यह हो गया और दो जीरो जागा तो फॉइंट यहां से को जाएगा तो यह हो गया टू फॉर पाइट तो देखिए यहां पर इन्हों ने र हर एक शियर के ऊपर 0.14 रुपीज कमाए और इन्होंने हर एक शियर पे 0.245 रुपीज कमाए यानि देखा जाए तो इनका रिटन अच्छा है विकॉज इन्होंने हर एक शियर पे इनसे लगबग लगबग डबल के हिसाब से पैसा कमाया तो ऐसा हुआ किस लिए ऐसा क्योंकि इन्होंने जो यह पैसा कमाया था यह जो रेट दो लुपाय कमाये थे 10-10 लाक नहीं मैं 10-10 लाक रुपे तो यानि अगर मैं बात करो कितने 10 लाक कर आपने 2 लाक रुपे कमाये यानि की जो आपका Cheese ивает of return है वो कितना आ गया 20% आ वह साथ से इन भाई साब ने व crush कमाए था टूने पर संदी लेकिन हुआ क्या इनों ने 20परेंट कि रेच से पैसा कमाया और लेकिन जो पैसा इन्हों ने मार्केट से उठाया था उसका जो रेट था वो था केवल 10% यानि कि 10% से पैसा उठा कर कमाया 20% तो 10% अगर पे कर दिया सामने वाले को तो जो बचा हुआ 10% का हिस्सा था वो भी इनकी जोली में आ गया जिस कारण से इनको यहाँ benefit मिल गया और दूसरा रीजन यह है इनका जादा आने का इस 60,000 के कारण इस 60,000 के कारण इन दोनों का tax में differences देखिए कितना आ गया इनका 60,000 tax है और इनका 42,000 रुपए का tax है जबकि दोनों ने कमाए same amount थे तो इससे एक बात proof हो जाती है कि interest save tax और वो हमने देख लिए किस तरह से same amount कमाने के बावजूद जो EPS है यानि अर्निंग पर शेयर वो बी लिम्टेट का ज्यादा था रैदर देन ए लिम्टेट से तो चलिए अब देखते हैं अपने concept वे वापस आते हैं और हम यहाँ जान चुके हैं कि interest से benefit होता है tax के अंदर यानि यह सारी बात बताने की ज़रूरत इसलिए थी because मैं बात कर रहा था कि company अगर 10% का debenture issue करती है तो वो cost company को 10% की rate से interest देना दो पड़ता है लेकिन company को तो वो 10% 10% feel नहीं होता कैसे अभी अभी देखा हमने कि यह जो 10% का जो पैसा था उसने यहां पर tax में benefit दे दिलाया सामने वाली party से देखिए दो लाखिन का भी था दो लाखिन का भी था लेकिन benefit हो गया यानि कि यह जो 10% का पैसा यह actual में कुछ और कम feel होता है यानि यह tax में benefit देखे जाता है इसलिए जो इसका actual burden है बस केवल वही consider करेंगे उसी को cost मानेंगे तो चलिए देखते हैं कैसे क्यों में निकलेगा actual burden और देखते हैं आगे कैसे होता है काम तो हम बात कर रहे थे डिवेंचर दो तरह से होते हैं कि रिडीमेंबल और इर्रिडीमेंबल तो हम अभी बात करते केवलों केवल इर्रिडीमेंबल के बारे में कि देखिए में डिवेंचर के अंदर क्या क्या आता है डिवेंचर के अंदर हमें इंट्रस्ट पे करना होता है जिसको हम आई से डिनोट करते हैं ठीक है तो अभी अभी हमने देखा कि इंट्रस्ट सेफ स्टैक्स तो इसलिए इंट्रस्ट से इसको नेट आफ टैक्स निकालना होगा यानि इंट्रस्ट जो अगर 10% का है वो हमें टैक्स में बेनिफिट दिलाता है तो इसलिए नेट आफ टैक्स करके निकालेंगे तो यह आई को मल्टिप्लाई कर देंगे 1-1-2-1-2 से क्या होगा टी-4 इस्टैंड-4 टैक्स रेट सब्कूत जितना भी टैक्स होगा इसको यहां लिक देना है और अ जैट मेंट टैक्स रजाएगा और उसको डिवाइट कर देना है को इसको नेट प्रॉसींड से से नेट प्रॉसींड का मतलब क्या हो गया आपने जितने भी रुपया का शेयर इश्यू किया था वह नेट proceeds कहलाता है multiply by 100 तो देखिए यहाँ पर आई इस्टेंड फॉर इंट्रेस्ट टी इस्टेंड फॉर टैक्स रेट और एंपी इस्टेंड फॉर net proceeds net proceeds में देखिए क्या आएगा अगर मालीजे आपकी कमपनी ने डिवेंचर इश्यू किया दा 100 का और उसके अंदर बोला गया है कि डिवेंचर इश्यू किया है 100 का लेकिन 10 रुपे का उसके अंदर प्रीमियम है और कभी कभी अगया उसने बोल दिया खर्चा floating charge के नाम से या कुछ और market expenses के नाम से आपको बता दिया कि debenture issue करने में माल लीजिए 5 रुपए खर्च हो गए तो 5 रुपए खर्च भी माइनस कर देंगे यानि 100 रुपए debenture की value 10 रुपए premium पे जो आ रहे थे उसके पैसा add कर लेंगे और जो उसको issue करने के लिए जो भी खर्चा हो गया उसको माइनस कर देंगे इसको बोलते हैं net proceeds ठीक है net proceeds का मतलब क्या हो गया debenture issue करने के वक्त आपके pocket में actual पैसा कितना आया तो actual पैसा 100 के साथ अगर debenture premium पे इशू किया अगर premium का amount add कर देंगे और अगर कोई खर्चा है तो माइनस कर देंगे तो यह ultimately 105 रुपीज मेरे pocket में एक debenture के उपर आए तो यहां पर net proceeds 105 रुपीज कंसीडर की जाएगी ठीक है और अगर इसी के opposite मान लीजिए कि 100 रुपीज था और उन्होंने 2 रुपए के discount पे इशू किया तो 2 रुपए माइनस कर देंगे इस सामने वाली पार्टी 2 रुपए माइनस करें 98 रुपीज हमें पे करेंगी और साथ भी साथ अगर माइन और भी खर्चा हो रहा है माली जब 5 रुपीज और उसको issue करने में खर्चा हो गए डिबेंचर को marketing में जो भी marketing का खर्चा हो गया वह भी माइनस कर देंगे यह सार कि यह एक छोटा सा question करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से cost निकलती है तो अगर माली जए यह लिम्टेड ने डिवेंचर इशू किये थे इशू डिवेंचर और रुपीज टैनलेक्स एड़ रेट रुपीज इच इशू कर दिया और जो रेट ऑफ टैक्स है याई तैन परहेंट डिवेंचर माली जिए 10 परसेंट डिवेंचर इशू क्या है दस लाके हंड़ रुपीज इच फाइंड आउट करना है हमें कॉस्ट ऑफ डिवेंचर और जो टैक्स रेट है और वह 30 परसेंट है तो चली एक छोटे से एक्जाम्पल से शुरुआत करते हैं अपनी तो देखिए जो के डी यानि कॉस्ट ऑफ डिवेंचर पहले फॉर्मला लेखिंगे सारा का सारा आई ब्रैकेट में वन माइनस टी डिवाइड बाइन पी यानि नेट प्रोसीड और मल्टिप्लाइब हैंड्रेट्स ओके आई स्टेंट्स पॉर इंट्रेस्ट रेट जो कि हमारा टैन पर्सेंट कोश्टन में दिया हुआ है कि वन माइनस थर्टी पर्सेंट डिवाइड बान नेट प्रोसीड इसमें कुछ नहीं का गया सिंपल बुलागा है फंड़र्ड रुपीज का इश्यू किया गया है और नाहीं कोई खड़्चा कि लिएन नाहीं कुछ और रिवन है प्रीमियम पर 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 कुछ नहीं गरने तो हमारे पॉकेट में आए होंगे तो नेट प्रोसीड के जगह पर हंडर्ड लिख देंगे और हंडर्ड हो जाएगा ओके है तेन परसंट का टैन परसंट रहेगा यहां पर अगर मैं वन में से थर्टी परसंट यानि अगर मैं इसको तो 0.3 भी लिख सकता हूं और डिवाइड बाइड हंडर्ड है जो यहां देखिए हंडर्ड से हंडर्ड कट हो जाएगा और यह जब माइनस हो जाएगा तो सब्सक्राइड के इंदर यानि इसका मतलब हो गया कि जो पैसा आपको 10% फील ओर रहा था आपको लग रहा था जो दैन दस परसंट डिवेंचिर का पड़ेगा दस परसंट तो कंपनी को दस परसंट ना फीलोके केवल और केवल वो नेट होके 7 परसंट फील होता है बिकॉज यह जो 10% की डिवेंचर जो इंट्रस्ट की वजए से हमारे टैक्स में भी बेनिफिट मिला होगा तो उसको नेट आफ करके हमने यह 7% निकाला तो यह तो बात थी सर इर डिवेंचर को डिवेंचर को डिवेंचर किया जाएगा तो उस केस में फॉर्मला थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और कुछ नहीं करना सेम कॉंसप्ट रहेगा बस केवल वहां पर थोड़े साल कुछ सालों बाद वह इस्यों रिडीम होगा तो उसको कंसीडर करके चलेंगे देखिए अगर मैं बात कुरूं डिवेंचर की केस में क्या होगा देखिए डिवेंचर की केस में क्या होता है यहां पर कि जिरो साल एं और मालीजर डिवेंचर की किया गया दस साल के लिए कि एक दो थी चार पांच छै साथ आट नो दस ठीक है यह चैसे तससाल के लिए being sure कि अ गया और माली जय जो issue किया गया था वह था एड़ दर 800 एच और जो रिडीम होना था वो होना था एड़ दर एड़ वन ट्वन्टी यह इश्यू वह था पार पे लेकिन रिडीम हो रहा है प्रीमियम पे कोई दिक है ठीक है और जो डियूरेशन है वो टैनियर्स का है ठीक है तो यहां पर यह चीज बात आ गई तो अब देखिए रिडीम रिडीमेबल के केस में हमें पता है कि 10 साल में एक्स्ट्रा जो इसे हमें पैसा देना पड़ेगा और मान लीजे जो 10 परसंट के रेट से इन में पे करने होंगे तो देखिए हर साल इनको कितना एक्स्ट्रा अमाउंट डिवेंचर होल्डर को पे करना होगा 120-100 इस उकल टू 20 रुपीज 20 रुपए हर साल अपने पास सेव करके रखना होगा क्योंकि जब 10 साल पूरे हो जाएंगी तो डिवेंचर होल्डर को 100 की जग एक्सट्रा रुपे बाउन फील करें कि कि हरसाल इनको डौरुपए का एक्स्ट्रा रुपए का एक्स्ट्रा फील होता रहेगा लेकिन ये 10% के साथ साथ अब ये जो 2 रुपय एक्स्टा बर्डन लगेगा ये भी कंपनी के लिए कॉस्ट बन गई तो अब ये कैसे इसको चीज को कैसे कॉस्ट फाइंड आउट करेंगे इस सीज़की कि कितने परसंट कॉस्ट फील हो रही है तो देखिए रिडी विमल के क नेट परसीड बोलते हैं हम देख चुके है लेकिन जितने रुपए पर ये लोग रिडीम कर रहे हैं इसे रिडीम प्राइस बोलते हैं या रिडीम वेल्यू बोलते हैं पाइन है बीर थिके तो यह एंप पी हो गया नेठ प्रॉसिट हमारे पस कितना पैसा आए और बी है बैल्ली कितना रुपिया गया तो यह दो अमाउंट इसके में हमारे पास में रिटिएलेंफ में पाइसमय दो अमाउंट आ कि और उन दोनों को देखेंगे किस तरह से इनकी कौस्ट निकालते हैं तो यहां पर हमारे पास जब नॉन रिडेमेंबल यानि ए रिडेमेंबल होता था उस केस में केवल नीचे नेट प्रोसीड आता था केवल एक अमाउंट आता था तो वहां पर प्रॉब्लम नहीं थे ले कि इसमें जब भी प्रॉब्लम होती है तो हम एवरेज निकाल लेते हैं यानि एन्वी का प्लस करेंगे आर्वी से और डिवाइट कर देंगे टू से तो चलिए यह फॉर्मला हमारा तयार हो चुका है और बात करते हैं इसके बारे में आगे तो जब भी कॉस्ट ऑफ डिवेंचर आएगा वह भी किसकी केस में रिडियमेंबल वाले हैं तो उसके लिए फॉर्मला हो जाएगा आई इंट्रेस्ट उसको नेट ऑफ टैक्स अगेन उसकी तरह अब यहां पर जो दो दो रुपीस एक्स्ट्रा बर्डन पर पढ़ रहा थ था कंपनी के ऊपर यह देखिए हर साल टूटू रुपीस एक्स्ट्रा बर्डन जो आर आदा कंपनी को पर उसको भी इस कॉस्ट में इंक्लूड करके चलेंगे तो वह कैसे निकला हमारे पास हमारे पास वह निकला सिंपली आर्वी को माइनस किया हमने एंपी से और डिवा होगा रिडीम होगा तब तक से डिवाइट कर देंगे यानि हर साल यानि एन्वनी कितना बर्डन आ रहा है वह निकालेंगे तो यानि इसका फॉर्मला हो गया आई ब्लैकेट में one माइनस टी और साथ साथ कैसे निकलेगा आर्वी रेसेulल defense कितनी है हमारे केस में 120 था माइनस कर कि कितने और पे आजाव हमारे पास आया हमारे केसमें हंड़ेड रुपी सता कि दिविड़ कर नियों है याँ वाले केसमें अनपे लेते थे लेकिन यहां पर दो दो अमाउंट आ गया और वी और एन पी तो इस केस में हम दोनों का एवरेज लेंगे डिवाइड बाइ टू ठीक है तो यह सर हमारा फॉर्मला तयार हो चुका है जिसको हम यूज करेंगे जब भी हमें रिडियमेबल वाले केस में बोला जाएगा यानि कि एन पी यह तो बिल्कुल नेड उसके रिडियमेबल के रिडियमेबल की तरह है लेकिन बस केवल एक्स्ट्रा चीज यह जुड़ गई क्योंकि इसमें क्या होगा जब भी शेयर रिडियम होंगे तो या तो वह एट पार हो जाएंगे या एट डिसकाउंट होंगे या फिर जिन्दगी में अपने तुलना किसी से मत करो जैसे चांद और सूरज की तुलना नहीं की जा सकती क्योंकि यह दोनों ही अपने अपने वक्त पर ही चमकते हैं यदि किसी काम को करने में डर लगे तो याद रखना यह डर संकेत है कि आपका काम वाकई में बहादूरी से भरा अगर इसमें डर और रिस्क नहीं होता तो हर को इसे कर लिता खौब जिनके उचे और मस्त होते हैं इंतखान भी उनके जबर दस्त होते हैं होसले भी उनके कई बार पस्त होते हैं लेकिन जनून में वो मद मस्त होते हैं पहार की उचाई आपको कभी आगे बढ़ने से नही गहन सघन्मन मोहक वंतरू मुझको आज बुलाते हैं किन्तु कि ये जो वादे मैंने याद मुझे वे आते हैं अभी कहां आराम बदा यह मूक निमंत्रन छलना है अरे अभी तो मीलों हमको मीलों हमको चलना है अरे अभी तो चलिए कोशन को देखते हैं एक्जामपल लेते हैं और देख इनेवेबर वाले केस में कैसे डिवेंचर का कॉष्ट निकले तो माल लीजिए यह एक कम्पनी है उसने अपने शेयर इस्व खिया कम्पनी ने इस्यू 10 लाइक डिवेंचर जिसका रेट आफ इंट्रेस्ट है 12 परसेंट ठीक है 100 रुपीज इच इस्यू क्या है वो जो डिवेंचर है वो रिडियम हो जाएंगे रिडियमेंबल आफ्टर 10 रुपीज है और रिडियम होंगे साथ वर्षों बाद यानि 7 रुपीज के बाद और कम्पनी का जो टैक्स रेट है टैक्स ब्रेकेट है वो है थर्टी फाइफ परसेंट ठीक है तो हमको निकालना है कॉस्ट आफ डिवेंचर और अगर इट कॉस्ट आफ डिवेंचर निकालना है इफ जो डिवेंचर थे वह इश्यू हुए थे अट पार अलग के से सेकेंड एट प्रीमियम अधर यह 10 परसेंट यानि 10 परसेंट के प्रीमियम पे इश्यू हुए थे उसकेस में कैसे निकलेगा और सेकेंड हो जाएगा हमारा एट डिसकाउंट डिसकाउंट में इश्यू हुए थे वह भी 10 परसेंट के ठीक है तो इसकी हमें कॉश्ट निकाल लिए तो देखेंगे किस तरह से यह निकलेगा है तो देखी सबसे पहले हम बात करते हैं एट पार की तो इस केस में सबसे पहले हम अपना फॉर्मला लिख लेते हैं के डी इस उकल टू आई ब्रैकेट में वन माइनस टी ध्यान रखिएगा यह रिडीमेंबल डिबैंचर का फॉर्मला है जहां पर शेयर्स को रिडीम डिबैंचर को रिडीम करना होता है कुछ स्पेसिफिक य यानि नेट आफ इंट्रेस्ट प्लस में आरवी माइनस एनपी डिबैंबल वैल्यू माइनस नेट प्रॉसीड्स डिवाइड बाइन नंबर ऑफ इयर्स जितने सालों के बाद वो रिडीम होना है और डिवाइड कर देंगे आरवी प्लस एनपी डिवाइड बाइड तो देखिए अब हम देखेंगे हमारे केस में जिस-जिस की जरुरत हो वह फाइंड आउट करेंगे क्या-क्या हमें दिया हुआ है ऐसे हमें ना दिया है कि ट्व परसंट के रेट है टी यह टैक्स रेट वह भी दिया हुआ है 35 परसंट और वी यानि रिडीमेबल वैल्यू देखिए यहां पर कहीं नहीं बोला गया कि रिडीम किस पर होगा यहां पर इशू के बारे में बोला गया कि एट पार होगा एट प्रीमिम में डिसकाउंट रिडीम के बारे में नहीं बोला गया कि रिडीम किस उस पर होगा रेट पर था यानि 100 रूपीज इच उसका बेस पेस्ट वैल्यू है तो उसी पर वो रिडीम होगा यानि कि हर केस में जो रिडेंट वेल्यू होगी वह 100 रही एंटर रूपीज एच ओके एंड एंड कितना कितने सालों बाद रेडियम होगा है सैवन यह दियर्स के बाद तो यहां पर देखी सारी थीजिए हमें पता चल चुकी हैं यहां पर बस खाली एनपी की बात करते हैं एनपी हर केस में बदल जाएगा قتलिक प्रो मतलब होता है कि आपके पौकट में कितना रुपएं लेगानेचार से नियों सो रुपएuhan डिम्याइं क्योंकि यहां पर डिसकाउं नैक्याइग से केस के अंदर जो एंपी होगा वह हंडड़ हो जाएगा तो यह हो गया अब हम अपना फॉर्मला में जो भी है उसको पूट कर देते हैं तो केडी इस उकल टू आई कितना है 12 परसेंट यहां लिख दीजिए वन माइनस 35 परसेंट है तो मैं इसको 0.35 लिख सकता हूं प्लस आरवी कितना है 100 माइनस नेट प्रोसीड कितना है वो भी 100 डिवाइड बाइड बाइस सैवन तो इसके इसमें यह जीरो हो जाएगा विकॉज हमारे पास एक्स्ट्रा बर्डन नहीं आया कुछ भी नहीं मतलब रिडीम जो होना है वह हंड़ेड पर होना एक और इस्टीव भी हो रहा था वह भी हंड़ेड पर है तो यहां पर कुछ फरक नहीं पड़ेगा इसको जब मैं माइनस कर दूंगा मुंटिप्लाइब हंड़ेड कर दीजेगा तो यह परसेंटेज में निकलती है इसको मुल्टिप्लाइब करूंगा तो यह सैवन पॉइंट एट आजाएगा और यहां पर यह ध्यान अखिएगा एक चीज और है कि आप नेट प्रोसीड्स या रिडीमेवर वैली चाहे एक शेयर के लिए चाहे पूरे के पूरे दस लाग शेयर के लिए आंसर सेम आएग ठीक है तो यहां पर 12 परसेंट है मैंने इसको इससे माइनस कर दिया तो जो भी 0.65 आया था मैंने इसको इससे मल्टिप्लाइब कर दिया यह सैवन पॉइंट एट अंसर आ गया यह 0 हो जाएगा और यह दोनों 100 हो जाएंगे और यहां पर भी 100 आ जाएगा तो यह 7.8 डिवाइड बाइ 100 मल्टिप्लाइब बाइ 100 था तो यह से कट जाएगा तो यह हमारा 7.8 परसेंटेज अमाउंट आ जाएगा इस केस में तो देखिए यह हमारा था एट पार पे जहां पर डिवेंचर साथ सालों के बाद रिडीम हो रहे थे उस केस में यह यह आगया हमारा 7.8 लेकिन आप बात करते हैं अपने सेकेंड केस की जहां पर इश्यू होए थे डिवेंचर 10 परसंट प्रीमियम के उपर तो इस्यू करने से पैसे आए होंगे वह भी 10% पर इस्यू किया था तो सेकेंड वाले केस में जो नेट परसीड होता है यानि हमारे पास पैसे कितने आए वह चींज हो जाएगा तो यानि नेट परसीड कितना हो जाएगा देखिए 100 रूपीज का शेयर था और प्लस 10% यानि ह कंपनी के पास 110 उर्पे हर एक डिबेंचर पर आए होंगे और बाकी सब कुछ सेम रहेगा तो बस केवल इतना ही सा चेंज था कोशन के अंदर जब भी प्रीमियम पर इश्यू हुआ तो चलिए निकालते हैं केड़ी वही रहेगा अपना आई हमारा 12 परसंट है मैं डिरेक्ट लिख रहे रहा हूं क्योंकि फॉर्मला उपर लिखा हुआ है 12 परसंट आ गया ड्रैकेट में 0.65 मैंने वन में से टी को डिरेक्ट मैनेस कर दिया है प्लस जो कुछ चेंज होगा बस केवल यहीं पर चेंज ह आर्वी हमारा सौर रहेगा माइनस आर्वी में से माइनस क्या करते एंपी एंपी हमारा 110 आ जागा इसके समें बस और यह जो रिडीम हो रहा है वो आफ्टर सेवन यर्स हो रहा है ओके और डिवाइट कर दूँ यहां पर दो अमाउंट है हंड्रेड और वन वन जीरो दोनों का एड्ड करके डिवाइट बैट टू करना है हमें हुआ है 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 अगेन इसको जब सॉल्फ करों तो 7.8 ही आएगा लेकिन अब देखिए यहां पर हंड्रेड चोटा है वन हंड्रेड टैन बढ़ा हुआ बढ़ा है तो इसको जब मैं इसमें माइनस में आजाएगा और माइनस में टैन जो आजाएगा उसको मैं से अगर और जब मैं इसको जोड़ूंगा हंड्र में से यह जोड़ूंगा तो 210 हो जाएगा उसको टू से डिवाइट करने पर 205 नीचे आजाएगा माउंट कि सॉरी 105 आजाएगा माफ परियेगा और हंडर से इसको मल्टिपलाई भी करने तो देखिए जब भी मैं इसको अब डिवाइट करूंगा इसको तो जो भी अंसर आएगा वो यह माइनस में हो जाएगा और ऐसा इसलिए क्योंकि जो हमारा पास जो हमें पैसा देना है वह कम है रादर रेन पैसा आया आया हमारे पास 110 था और देना केवल सौर्प है तो इस वज़े से इस में हमारे पास बर्डन और कम हो जाएगा इसलिए यह माइनस में आएगा जिससे हमारा परसंटेज और कम हो जाएगा तो अगर 7.5 में से जब इसको 107 से डिवाइट कर देंगे तो यह सब्सक्राइब तो मैं इसको निकाल ले रहा हूं आप अपने केल्सी में सॉल्फ कर लीजिएगा कि मैं इसको ऐसे करूँगा तो यह 7.8 में से अगर मैं मैं इस करो तो यह 1.4 तू सम्थिंग आएगा और 105 यह रहा इसको 100 से मुल्टिप्लाइब भी करना है तो मैं इसको एक बार कर लेता हूं आप भी अपने केल्सी में कर लीजिएगा कि यह 9. कि यह आज आएगा आपका 6.07 परसंटेज तो देखिए यहां पर कंपनी ने प्रीमियम पर इशू किया था इस लिए उसको कॉस्ट कम फील हुई लेकिन यहां पर देखिए 7.8 फील हुई थी और यहां पर और कम फील हुई विकाज उसको प्रीमियम पर यानि देना कम पड़ा और उसके पास आया ज्यादा था तो इस वह से जो उसकी नेट कॉस्ट जो पड़ी वह कम हो गई तो यह था हमारा जब हम रिडीमेबल डिवेंचर होते हैं वह भी प्री रिडीम किया था पार पर यानि हंडर्ड रुपीज पर ही रिडीम किया था और यह जो हमारा थर्ड वाला सिच्वेशन है इसको भी देख लेते हैं थर्ड वाली सिच्वेशन में जहां पर इश्यू हो रहा था वो एट पार डिसकाउंट था 10% तो देखिए यहां पर जब इश्यू हो था एड डिसकाउंट 10% की दर से तो सर यहां पर भी आपका नेट प्रोसीड अलग आएगा बिकॉज डिसकाउंट पर इश्यू करने से आपके पास पैसे कम आएंगे यानि 100 रुपीज का शेयर था और उस पे आपको 10% का डिसकाउंट देना पड़ गया तो इस मेंसे आपके पॉकेट में केवल 90 रुपे आए इस केस में आपका केड़ी यानि कॉस्ट ऑफ डिवेंचर कैसे निकलेगा अगेण वही इंटरेस्ट 1-3 प्लस आर्वी प्लस माइनस हो जाया एलगा यहापर एंपी कर देंगे नमबर ऑफ यह से कितने सालों बाद रिडिम हो रहे हैं और यहाँ पर डिवाइट कर देंगे आरवी प्लस एंपी डिवाइड बाइट तो यहाँ पर देखिए इंटरस कितना है इंटरस रेटेट 12 परसेंट और वन माइनस अगेन वह 0.35 हो जाएगा प्लस कर देंगे यहां पर आर भी देखिए इसके समय और लेकिन एंपी चेंज हो जाएगा हंडर्ड हो जाएगा इसके समें और डिवाइड बाइब सेवन कर देंगे और यहां पर अगेन वही 100 और यह 190 आ जाएगा तो यह अगेन 7.8 आ आएगा पर आप माइनस करेंगे तो टेन गाए 10 वाइज एवन और यहां पर और इसको जब एड़ करेंगे तो यह हमें दिखे गा यह नइंटी 5 आ जाएगा यहां पर जब मैं इसको डिवाइट करूंगा एट को तो यह 1.428 सम्तिंग आएगा और 95 अगर आप इसको कैलवेटर में करेंगे तो यह देखिए आपके पास इसका अंसार आजाएगा एक मैं अपने पास कर ले रहा हूं आप भी कर लीजेगा यह आजाएगा 9.71 परसंट यह देखिए प्रीमियम पर इशू किया था तो हमें ज़्यादा फाइदा हो गया था क्योंकि हमें वहाँ पर आए ज़्यादा थे कम देने पड़े लेकिन इस केस में क्या था आए कम और देने ज़्यादा पड़ रहे हैं तो इस विजए से यह हम कासी काई जहांपर हमें दो तरह के निकलते हैं निकलती है सब्सक्राइब करंगे कोष्ट ऊणसिंट करें और के नंदर एक देखने के लिए उपर अई बटन में कलिक करें या वीडियो के में मैं ने बाकी की वीडियो का लिंक दे रखा है आप जाके वहां से उनको देख सकते हैं थैंक यू सो मच चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा